हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Rewan study में। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रात के नौ बज चुके हैं और समय है मैथ के मॉक टेस्ट का। शुरू करते हैं आज का मॉक टेस्ट बिना समय को गवाए हुए। तो सबसे पहले होमवर्क का प्रश्न होता है जो बहुत ही शानदार होता है। वैसे तो प्रश्न सारे शानदार होते हैं, एक बार नज़र डाल लीजिए आप। आज के प्रश्नों का जो लेवल है ना वो बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो बहुत अच्छे से लगाएंगे सभी सवाल, ठीक है। और लास्ट में एक आपके लिए होमवर्क है, वो भी बहुत शानदार है, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं आज का मॉक टेस्ट। सबसे पहले होमवर्क हल हल करा देता हूँ, फिर इसके बाद सवालों को हल कराऊंगा, ठीक है ना। तो क्या बोला गया है पहले प्रश्न में कि एक पुस्तक का सूची मूल्य छियानवे सौ रुपये है। एक खुदरा व्यापारी उसके लिए सात हजार रुपये का भुगतान करता है, उस पर उसे दो क्रमिक छूट साढ़े बारह परसेंट तथा एक अन्य मिल जाती है, तो दूसरी छूट कितनी है? ओहो, क्या सवाल है। कुछ नहीं करना है, आपको पता होना चाहिए कि बारह सही एक बटे दो प्रतिशत कितना होता है। तो आप कहेंगे कि गुरुजी एक बटे आठ होता है, होता है ना। तो यहां से क्या निकल के आ रहा है कि अगर पहली छूट एक बटे आठ है, मतलब आठ से सात, आठ की वस्तु सात में बेची जा रही है, ठीक है। दूसरी छूट नहीं पता ना, तो आप मान लो कि एक्स से वाई, एक्स अंकित होगा, वाई में बेच दिया गया, ठीक है। तो क्या हुआ कि जो सूची मूल्य है ना, ये सूची मूल्य ही तो है, कितना हो जाएगा छियानवे सौ, और ये कितना हो जाएगा सात हजार। भुगतान तो यहां से करेंगे ना, ये तो अंकित था, था ना। अभी आपको पता है और मैं भी जानता हूं, क्योंकि अभी आपने लेटेस्ट लाभ हानि खत्म किया है। मैं चैप्टर वाइज डालता हूं सुबह नौ बजे वीडियो, आपने देखा होगा कि लाभ हानि मैंने पढ़ाया है और एक कॉन्सेप्ट तो बहुत अच्छे से पढ़ाया है, ठीक है ना। तो जब लगातार कुछ होता है, क्रमिक जो छूट मिल रही है, उसमें बोला गया है प्रश्न में कि क्रमिक है छूट, तो लगातार है, तो यहाँ गुणा करते हैं, जाहिर सी बात है करते हैं, करते हैं ना। तो आप मुझे इतना बताओ कि इनका अनुपात बना सकते, और ये दो से काटेंगे तो अड़तालीस हो जाएगा और दो से काटेंगे तो पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। आप आठ में कितनी संख्या का गुणा करेंगे कि बराबर में अड़तालीस प्राप्त हो जाए, तो कितने से करेंगे बताइए? छह से, तो एक्स का मान क्या हो गया छह। सात में कितने से गुणा करें कि पैंतीस आ जाए, तो आप कहेंगे कि गुरुजी पांच से कर लो, ठीक है ना। तो यहां से आप देख पा रहे हैं और मैं भी देख पा रहा हूं कि जो छूट है वो छह से कितनी हो गई पांच, मतलब कितनी कम हो गई एक। और छूट मिलती किस पर है, हमेशा इस पे, पहले वाले रुपयों पे, तो एक बटे छः गुणा सौ कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा आपका बी ऑप्शन सही, सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत। ऐसे निकालना था। बहुत मज़ेदार है ना, बहुत ही शानदार कॉन्सेप्ट था और शानदार तरीके से आपने समझा, बहुत ही मज़ेदार था। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
बोला गया है कि एक कपड़े का टुकड़ा पैंतीस रुपए का है, यदि टुकड़ा चार मीटर अधिक लंबा होता और प्रत्येक मीटर के लिए लागत एक रुपये कम आती तो कुल लागत मूल्य अपरिवर्तित रहेगा। अच्छा, पैंतीस रुपए का पहले भी है और बाद में भी है, ये कहने का तात्पर्य है, ठीक है। तो कपड़े का टुकड़ा कितने मीटर लंबा है, पहले आप एक बात समझिए। मैंने मान लिया कि माना जो कपड़ा है ना, कपड़ा एक्स मीटर लंबा है, एक्स मीटर लंबा है, ठीक है ना। अब यहां से क्या कर सकते हैं कि पैंतीस रुपए कपड़े का टुकड़ा पैंतीस रुपए का है, ठीक है, एक्स मीटर लंबा है, तो अगर मैं आपसे कहूं कि एक मीटर का निकालो रेट, तो एक मीटर का कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे, रुपए बटे एक्स, तो पैंतीस बटे एक्स, ये एक मीटर का गया, क्योंकि एक्स मीटर का था पैंतीस रुपए का, तो एक मीटर का पैंतीस बटे एक्स का, ठीक है। होता क्या है कि प्रत्येक मीटर के लिए, प्रत्येक मीटर के लिए देखो एक मीटर का निकाल लिया, लागत एक रुपए कम आती है तो माइनस एक कम आती है। कब, कब आती है कम, जब कपड़े का टुकड़ा क्या है चार मीटर अधिक लंबा हो जाता है, मतलब एक्स से कितना हो जा रहा है, एक्स प्लस चार, ठीक है। अब लागत मूल्य अपरिवर्तित रहेगा तो पैंतीस का पैंतीस ही रहेगा, एक मीटर की वैल्यू ए है और एक मीटर की ए है, एक ही मीटर पे कम हो रहा ना, इसलिए एक मीटर का निकाल के माइनस एक किया, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, आप पक्षांतर करेंगे तो पैंतीस बटे एक्स और माइनस का हो जाएगा पैंतीस बटे एक्स प्लस चार और बराबर में क्या बचेगा, एक, ठीक है। और यहां से मैं भी देख पा रहा हूं और आप भी देख पा रहे हैं कि x इंटू एक्स प्लस चार क्या आएगा, एलसीएम। तो यहां से पैंतीस भी आप एलसीएम ले सकते हैं, तो पैंतीस ले लिया, क्या एलसीएम नहीं आएगा, कॉमन बोलेंगे इसको, ठीक है। कॉमन ले लिया तो यहां बचा एक्स प्लस चार और माइनस में एक्स बराबर में कितना, एक, ठीक है ना। यहां से जब हल करेंगे तो क्या आएगा, देखो एक्स से तो एक्स कट गया, चार बचा और पैंतीस गुना चार कितना होता है एक सौ चालीस और बटे में कितना एक्स, एक्स प्लस चार बराबर में कितना है एक। अब यहां से एक चीज निकलेगी, देखो बहुत ही शानदार, जब कैंची गुणा करेंगे ना तो एक्स एक्स प्लस चार बराबर कितना होगा एक सौ चालीस हो जाएगा ना। यहां से आपको देखना है कि इन ऑप्शंस में से ऐसी कौन सी संख्या है कि x की जगह पर रख दें और बराबर में 140 आ जाए। तो 10 मीटर के अलावा ऐसा कोई ऑप्शन हो ही नहीं सकता कि भाई x की वैल्यू 10 ना रखने से 140 आ जाए। 14 रखेंगे नहीं आएगा, 12 रखेंगे नहीं आएगा, 8 रखेंगे नहीं आएगा, 10 ही रखना पड़ेगा तभी 140 आएगा, ठीक है ना। तो ऐसे भी लगा लिया जाता है सवाल और ऐसे और भी आसान हो जाता है। वैसे आप क्या करोगे कि x का मल्टीप्लाई करोगे अंदर, फिर इसके बाद द्विघात समीकरण बनेगा, बहुत लंबा हो जाएगा, आपका उत्तर 10 मीटर आएगा। तो यहां से आप देख सकते हो ना कि देखो x की वैल्यू कितनी रखते हैं 10, तभी होगा 140। ये भी बहुत शानदार है, ठीक है ना। चलो अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने ये है, बोला है कि एक निश्चित राशि पर दो साल के लिए एक निश्चित दर से साधारण ब्याज बारह सौ रुपये है। साधारण ब्याज दो वर्ष में बारह सौ रुपये। अब आपको पता होना चाहिए कि जो साधारण ब्याज है वो प्रत्येक वर्ष समान रहता है, तो अगर समान रहता है तो पहले साल साधारण ब्याज 600 और दूसरे साल भी साधारण ब्याज 600, बोलो है ना, हो जाएगा ना। ये आपका क्या है, एस आई, ठीक है। अब बात किसकी हो रही है कि समान राशि पर समान दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज बारह सौ नब्बे है, ठीक है, ये बात ठीक है, मान भी ली, लेकिन आपको पता होना चाहिए और मैं भी जानता हूं कि पहले साल का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज दोनों बराबर होते हैं, तो एस आई और सी आई पहले वर्ष के लिए कितने हो जाएंगे, छह सौ छह सौ रुपये, बोलो हाँ या ना, हो गया ना। लेकिन दूसरे वर्ष कितना मिले कि कुल मिलाकर दो साल में बारह सौ नब्बे हो जाए, तो दूसरे साल छह सौ नब्बे मिलेगा, जाहिर सी बात है, तब तो कुल मिलाकर बारह सौ नब्बे हो रहा, हो रहा कि नहीं। तो आप यहां से देख पाएंगे मेरे प्यारे भाइयों, यहां से आपने कितना ज्यादा प्राप्त किया, नब्बे। किसके सापेक्ष प्राप्त कर रहे हो, क्योंकि यहां तो ब्याज से ब्याज मिलने लगता है, फिर मिलने लगता है ना, ये तो आपको पता ही होगा कि चक्रवृद्धि ब्याज में ब्याज के ऊपर ब्याज मिलता है। तो नब्बे रुपए किसके सापेक्ष मिलेंगे, छह सौ के सापेक्ष, गुणा सौ। यहां से क्या निकल रहा है, जब सौ का गुणा होता है ना तो आपकी हमेशा रेट निकलेगी, कितनी आएगी, पंद्रह परसेंट आ गई ना, ये रेट है आपकी, ठीक। अब आपको दिमाग से लगाना है क्वेश्चन, ठीक है। बोला गया है कि एक निश्चित राशि दो साल के लिए एक निश्चित दर से साधारण ब्याज बारह सौ रुपये है। दो साल के लिए बारह सौ था, एक साल के लिए तो छह सौ है, है ना। तो एक साल के लिए आप क्या है दर पंद्रह परसेंट, तो आप क्या करो कि मूलधन का पंद्रह परसेंट निकालो, ये ब्याज के बराबर होगा और कितना होगा, छह सौ, ठीक है ना, क्योंकि एक साल के लिए पंद्रह परसेंट ही रहेगी ना दर, तो एक साल के लिए पंद्रह परसेंट मूलधन का कितना रहेगा, छह सौ। अब यहां से आप निकाल सकते कितना, चालीस बार सौ और चालीस का गुणा हो जाएगा, तो पी बराबर कितना आएगा, बोलो चार हजार। बताओ कितना शानदार था, सबसे शानदार था ना, शानदार, बहुत मजे से आपने किया, मजेदार कॉन्सेप्ट के साथ मजेदार प्रश्न, ठीक है। चलो अगला प्रश्न करते हैं। क्या है अगला प्रश्न, बोला गया है आपसे कि नब्बे सिक्के हैं, कुल टोटल सिक्के कितने हैं, नब्बे। यदि पांच पैसे और दस पैसे के सिक्के शामिल हैं, ठीक है, पांच पैसे के भी हैं और दस पैसे की भी हैं। सभी सिक्कों का मूल्य सात रुपए है, सभी सिक्कों का मूल्य है सात रुपए। तो मैं आपसे कहूं कि सात रुपए सभी सिक्कों का मूल्य है और नब्बे सिक्के हैं, तो एक सिक्के का मूल्य कैसे निकलेगा? तो आप सात रुपए को पैसों में बदलोगे तो सात सौ पैसे हो जाएंगे, और नब्बे सिक्के हैं तो नब्बे सिक्कों का मूल्य सात सौ पैसे, तो एक सिक्के का मूल्य सात सौ बटे नब्बे, जीरो से जीरो कट जाएगा, सत्तर बटे नौ आएगा पैसा।
तो सत्तर बटे नौ पैसा। ठीक है, अब यहां से आप एलिगेशन लगा सकते, क्योंकि अलग अलग बोले थे पांच पैसे और दस पैसे, कुल मिलाकर कितने दिए सत्तर बटे नौ। तो आप यहां से एलिगेशन लगाओगे तो ये जो नौ है ना, ये खत्म कर लो सबसे पहले, कैलकुलेशन बहुत आसान हो जाएगी। तो आप क्या करो, यहां गुणा कर दो नौ से और यहां गुणा कर दो, तो यहां गुणा करेंगे तो आएगा कितना पैंतालीस, और यहां गुणा करेंगे तो कितना आएगा नब्बे आएगा ना। अब यहां से आप हटा दो नौ को, बस खत्म करो, हट गया क्योंकि नौ उधर उधर पहुंच गया, खत्म है अब नौ। तो क्या करेंगे अब, अब यहां लगा सकते हैं एलिगेशन बहुत ही आसान तरीके से। तो ये हो जाएगा बीस और ये हो जाएगा पच्चीस। जो अनुपात बना, बनाओ अनुपात, पाँच चौका बीस और पाँच पंचे पच्चीस, चार अनुपात पाँच में अनुपात बना। ये अनुपात किसका निकलता है, संख्या का। ठीक है, तो टोटल जो संख्या है वो है कितनी, चार रेशियो पांच, टोटल कितना नौ रेशियो, और ये नौ रेशियो किसके बराबर है, नब्बे सिक्कों के, है ना। तो एक सिक्का एक रेशियो बराबर कितने का, दस के, एक रेशियो बराबर दस के। निकालना क्या है, पांच पैसे के सिक्के। तो देखो पांच पैसे के सिक्के ये रहे और इनका जो अनुपात बना वो कितना है, चार रेशियो। तो एक रेशियो बराबर दस, तो चार रेशियो बराबर कितना हो जाएगा बोलो, चालीस। और डी ऑप्शन आपका सही। कितना शानदार था, था ना शानदार, ये बहुत ही शानदार हो जाता है। ऐसी विधियों से लगाओ, मजा आ जाएगा आपको, ठीक है ना। मजा आ रहा है ना तो दिल से लाइक करो मेरे भाई, ठीक है। चलो अगला प्रश्न है कि एक आदमी तीन रुपए में दस संतरे खरीदता है और तीन रुपए में आठ संतरे बेचता है, उसके लाभ प्रतिशत की गणना करो। बहुत ही शानदार प्रश्न। देखो क्या करना है, खरीदने की बात हो रही है तो सीपी निकलेगा। आप निकालो एक संतरे का मूल्य, ठीक है। एक संतरे का मूल्य कैसे निकलेगा, दस संतरे आ रहे हैं तीन रुपए में, तो एक संतरा तीन बटे दस में, या फिर ऐसा नहीं सोच पा रहे हो तो सीधा सोचो कि रुपए ऊपर रखने और दर नीचे। रुपए कितने हैं तीन, तो तीन बटे दर कितनी है दस, तीन बटे दस, ये आ गया एक संतरे का मूल्य, ठीक है। और एसपी निकलेगा क्योंकि बेच रहा है तो कितना रुपए ऊपर, तो तीन बटे आठ, क्योंकि दर नीचे रखनी है, ये बेच रहा है, बेच रहा है ना। अभी आपको क्या करना है, ये जो फ्रैक्शन है ना, हर है जो फ्रैक्शन का, ये खत्म करना है। कैसे खत्म करोगे, तो आपको कुल इतने संतरे मानने हैं कि जिससे आठ और दस दोनों का भाग जाता हो। बोलो तो आप कहोगे गुरुजी चालीस मान लो, मैं कहूँगा बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल सही है। तो मान लिया, तो चालीस चालीस का गुणा हो जाएगा और दस से काटेंगे तो चार बार कटा तो कितना आया बारह रुपये, और आठ से काटा तो पाँच बार, और कितना आया पंद्रह रुपये।
बात समझ में आ रही है? अब दोनों है आपके पास, सीपी है और एसपी है। पूछता है कि लाभ प्रतिशत की गणना। मेरे प्यारे भाई, आप यहाँ से पहले ये तो निकालो कि कितना लाभ हो रहा, तो आप कहोगे कि भाई बारह की चीज पंद्रह में बेच दी तो तीन का हुआ लाभ। कितने के सापेक्ष होगा? बारह के सापेक्ष और गुणा सौ, तो तीन चौके बारह और चार से देंगे भाग तो पच्चीस परसेंट आपका उत्तर खत्म हो गया। सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। कुछ नहीं था इस सवाल में, बस आपको याद रहे आप किसी भी विधि से लगाते हो। जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि हमेशा संतरे बेच रहे हैं, बेच रहा है या कोई भी वस्तु बेच रहा है तो उसकी जो क्वांटिटी है वो समान कर लो, दोनों ही स्थिति में आराम से हो जाएगा। वही मैंने किया, दस और आठ को समान करने के लिए क्या करना पड़ता है, दस और आठ का लिया लाशा, चालीस आया, प्रत्येक पद में गुणा कर दिया, हो गया समान, खत्म काम। अगला सवाल, बहुत ही शानदार सवाल, बोलता है कि एक आदमी, यहाँ जा नहीं है, माफ कीजिए, एक आदमी नाव खेता हुआ दो घंटे के बहाव में सोलह किलोमीटर की दूरी तय करता है। देखो दूरी है आपके पास, समय है आपके पास मेरे प्यारे भाई, तो यहां से क्या निकलेगा? चाल, जाहिर सी बात है। अब चूंकि नाव धारा की दिशा में जा रही है तो अनुकूल चाल निकलेगी। कौन सी चाल निकलेगी? अनुकूल चाल, ठीक है। और अनुकूल चाल होगी कितनी? दूरी बटे समय, तो सोलह बटे दो कितनी हो जाएगी? आठ किलोमीटर प्रति घंटा। अब बोला है कि वह उतने ही समय में आधी दूरी तय करता है जब धारा के विपरीत खेता है, तो विपरीत जाएगा तो प्रतिकूल चाल होगी, होगी ना, और प्रतिकूल चाल कितनी होगी? अब चूंकि आधी दूरी तय कर रहा है तो सोलह की जगह पर आठ, और कितने घंटे में, समय वही है, तो कितने, आ, चाल कितनी हो जाएगी? चार किलोमीटर प्रति घंटा। पूछा क्या है? धारा की गति। ओहो क्या बात है, धारा की पूछी, तो धारा की गति क्या होती है? अनुकूल चाल माइनस प्रतिकूल चाल घटा देते हैं और बटे में दो, कुछ नहीं करना है, आठ में से चार को घटाओ और दो का दो भाग, तो कितना आएगा? आप कहोगे कि दो किलोमीटर प्रति घंटा। तो कहाँ है बी ऑप्शन आपका सही, ऐसे लगाना था। सवाल खुद बोल रहा है कि यही होना है, इसके अलावा और आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, तो ये लगाना पड़ेगा, ठीक है। चलो अगला सवाल, सबसे शानदार सवाल, बहुत ही शानदार। एक विक्रेता एक्स परसेंट लाभ पर अपने माल को बेचने का दावा करता है। यदि वह सौ बटे चार प्रतिशत कम वजन का प्रयोग करता है तो वह पचपन दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत का लाभ उठाता है। एक्स का मान ज्ञात करो। लो जी भाई, बहुत ही सरल, एक्स परसेंट का लाभ कमा रहा है, लाभ हो रहा है, लेकिन कितना पता ही नहीं है। जब पता नहीं है तो आप एक्स से वाई में बेच रहे हो, जब पता ही नहीं है तो यही मान लो, ठीक है। अब सौ बटे चार प्रतिशत, सौ बटे चार कितना होता है? पच्चीस, तो एक कुल मिलाकर पच्चीस परसेंट लिखा, पच्चीस परसेंट कम वजन का प्रयोग करता है। पच्चीस परसेंट मतलब चार से तीन, जहां उसे चार ग्राम मान लिया, चार ग्राम तोलना था, वहां कितने ग्राम तोल रहा है, तीन ग्राम। चार से तीन कम वजन का प्रयोग कर रहा है ना, इसलिए तो ये वेट का रेशियो है, ठीक है। तो आप अगर प्राइस का पूछेंगे तो जस्ट उल्टा होता है वेट का, तो तीन अनुपात चार हो जाएगा। बहुत अच्छे से पढ़ाया मैंने ये सब, बेईमानी दुकानदार से है ये, बेईमान दुकानदार मैंने बहुत कायदे से आपको समझाया है, दो वीडियो बनाई हैं और आपने बहुत अच्छे से पढ़ाया, तो ये सवाल तो गलत होना ही नहीं चाहिए, ठीक है ना। तो वेट का रेशियो चार अनुपात तीन, तो प्राइस का रेशियो क्या हो जाएगा, तीन अनुपात चार, तो तीन से चार, ठीक है। अब क्या है, तो वह पचपन दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत का लाभ उठाता है, निष्कर्ष निकल रहा। अब पचपन दशमलव पाँच पाँच परसेंट क्या होता है, तो आपको पता होगा कि ग्यारह दशमलव ग्यारह एक एक परसेंट होता है कितना, एक बटे नौ, और एक कितने गुना है इसका, पांच टाइम है ना, पांच गुना है, तो आप इसका भी पांच गुना कर दो, कितना हो जाएगा, पांच बटे नौ, इतने का लाभ हो रहा। तो भाई लाभ क्या हो रहा, पांच का हो रहा लाभ, नौ तो आपका क्या होगा, आधार मतलब सीपी, तो नौ से लाभ हो रहा पांच का, तो कितना हो गया, चौदह। बोलो है ना भाई, गलत नहीं करना, नौ से पांच मत कर देना भाई, लाभ पांच का हो रहा है तो वो क्रय मूल्य पर बढ़ेगा ना, तब तो आप बेच पाएंगे, तो नौ से चौदह में बेच दिया, ठीक है। अब आपको यहां से क्या करना है, काट लो इनको, तीन एकम तीन और तीन तिहाई नौ, दो दूनी चार और दो सत्ते चौदह। क्या चाहिए, एक्स और वाई, तो बस इसका गुणा इधर कर दो और इसका गुणा इधर कर दो, तो ये हो जाएगा छः और ये आएगा सात, तो छः से सात, छः से सात लाभ हो रहा ना, तो एक का प्रॉफिट हो रहा, कितने पर होगा, छः पर, और गुणा सौ, तो प्रतिशत निकल आएगा, और ऑप्शन बी आपका राइट आंसर। बोलो आया ना मजा, बहुत ही शानदार था, ठीक है। ये तो आप पढ़ चुके हो, सरल लगा होगा आपको, बहुत ही सरल लगा होगा, आपने तो देखते ही लगा लिया होगा, लेकिन अगर नहीं पढ़ा है तो जानकारी आपके लिए वही है, Rewan Study channel में जाओ, प्लेलिस्ट खोलो, प्रॉफिट एंड लॉस खोलो, उसमें होगी एक वीडियो, एक क्या दो हैं बेईमान दुकानदार की, बहुत अच्छे से समझाया मैंने, एक एक चीज़ बहुत कायदे से समझाई है, मज़ा आ जाएगा, ठीक है ना। चलो ये रहा आज का शानदार कॉन्सेप्ट के साथ शानदार होमवर्क, और आप इसको लगाएंगे, उत्तर भी देंगे, मुझे पूरी उम्मीद है, ठीक है। तो मैं आपके उत्तर का इंतजार करूंगा, आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। बस आपको क्या करना है, अगर वीडियो पसंद आती है तो दिल से like करो, ठीक है। ऐसे ही सवाल आपको मिलते रहेंगे, मैं आपको पढ़ाता रहूंगा, आप बस पढ़ते रहिए और खुश रहिए। फिर मुलाकात होगी, ठीक है।